हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Help के एक नए video में। और आज का video रहने वाला है पुलिस विभाग में कांस्टेबल की विभिन्न वैकेंसियों को भरने के बारे में। और देखिए, आपको इस video में पूरी जानकारी देने वाला हूं कि पुलिस विभाग में आने वाले समय में कांस्टेबल की कितनी वैकेंसियां भरी जाएंगी। इसके अलावा देखिए, कई कैंडिडेट इस साल पहली बार कांस्टेबल की विभिन्न वैकेंसियों पर अप्लाई करेंगे। उन सभी कैंडिडेट के लिए मैं बताने वाला हूं कि इन vacancy पर अप्लाई करने के लिए क्या एजुकेशन क्राइटेरिया रहने वाला है, इसके अलावा क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है, पूरी जानकारी मैं आपको इस video में देने वाला हूं। और देखिए, पूरी जानकारी के लिए video के अंत तक बने रहें। दिसंबर मंथ 2019 के दौरान हिमाचल प्रदेश में पुलिस डिपार्टमेंट की ओर से रेजिंग डे मनाया गया था। और देखिए, पुलिस विभाग की रेजिंग डे के अवसर पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की ओर से पुलिस डिपार्टमेंट में कांस्टेबल की 1000 से अधिक vacancy को भरने की घोषणा की गई थी। और देखिए, अब इसी घोषणा के तहत हिमाचल प्रदेश में पुलिस विभाग में कांस्टेबल के 1225 पद भरे जाएंगे। और देखिए, इन सभी vacancy को भरने के लिए पुलिस विभाग की ओर से गृह विभाग को प्रस्ताव भेज दिया गया है। और देखिए, जल्द ही आपको आने वाले समय में इन vacancy के लिए भर्ती प्रक्रिया पुलिस विभाग की ओर से शुरू की जाएगी। और देखिए, इन vacancy पर अप्लाई करने के लिए पुलिस विभाग की ओर से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने वाले चार पाँच महीनों में जारी किया जाएगा। इसके अलावा देखिए, 2019 में भी कांस्टेबल की विभिन्न वैकेंसियों को भरने के लिए हिमाचल प्रदेश पुलिस विभाग की ओर से आवेदन आमंत्रित किए गए थे। और देखिए, कई कैंडिडेट ने इन vacancy पर अप्लाई किया था और कई कैंडिडेट इन vacancy पर सिलेक्ट हुए हैं और कई कैंडिडेट इन vacancy पर सिलेक्ट नहीं हुए हैं। तो देखिए, जितने भी कैंडिडेट 2019 में हुए कांस्टेबल के एग्जाम में अपीयर हुए थे, उन सभी कैंडिडेट को भलीभांति पता होगा कि इन vacancy के लिए क्या एजुकेशन क्राइटेरिया रखा जाता है, क्या सिलेबस रहता है और किस प्रकार से आपकी सिलेक्शन की जाती है। तो देखिए, वे सभी कैंडिडेट दोबारा से इस बार 2020 में कांस्टेबल की विभिन्न वैकेंसियों पर अप्लाई कर सकते हैं और अभी से अपनी प्रिपरेशन करना शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए, नए कैंडिडेट जो पहली बार इन vacancy पर अप्लाई करने वाले हैं, उन सभी कैंडिडेट को मैं इस भर्ती के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी बताना चाहूँगा कि इन vacancy के लिए क्या एजुकेशन क्राइटेरिया रखा जाता है, क्या एज लिमिट रखी जाती है और आपकी सिलेक्शन किस प्रकार से की जाती है। सबसे पहले जान लेते हैं कि इन vacancy पर अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है। तो देखिए, जिन भी कैंडिडेट ने टेन प्लस टू की है वे सभी कैंडिडेट इन vacancy पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है एज लिमिट। तो देखिए, इसमें जनरल कैटेगरी के लिए एज रहने वाली है 18 से 23 वर्ष।
इसका मतलब है कि आपकी एज 18 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और 23 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा देखिए एस सी एस टी और ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करने वाले कैंडिडेट के लिए एज लिमिट रहने वाली है 18 से 25 वर्ष। नेक्स्ट है कि आपकी सिलेक्शन इन vacancy पर किस प्रकार से की जाएगी। देखिए सबसे पहले फिजिकल मेजरमेंट होगी। फिजिकल मेजरमेंट के बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बाद रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा और रिटन एग्जाम के बाद आपका पर्सनैलिटी टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। तो देखिए पर्सनैलिटी टेस्ट पंद्रह मार्क्स का होगा, रिटन एग्जाम अस्सी मार्क्स का होगा। इसके अलावा देखिए पाँच मार्क्स आपको आपकी हाइट के दिए जाएंगे। अब डिटेल में जान लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो देखिए सबसे पहले फिजिकल मेजरमेंट ली जाएगी। इसमें आपकी चेस्ट की मेजरमेंट और हाइट की मेजरमेंट ली जाएगी। और देखिए इसमें जनरल कैटेगरी के लिए मिनिमम हाइट रहने वाली है यदि आप मेल हो फाइव फीट सिक्स इंच और फीमेल कैंडिडेट के लिए मिनिमम हाइट रहने वाली है फाइव फीट टू इंच। इसके अलावा S C S C T candidate के लिए यदि आप मेल कैंडिडेट हो तो मिनिमम हाइट रहने वाली है फाइव फीट फोर इंच और फीमेल कैंडिडेट के लिए मिनिमम हाइट रहने वाली है फाइव फीट। इसके अलावा देखिए जितने भी कैंडिडेट फिजिकल मेजरमेंट में पास होंगे उन सभी का फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में सबसे पहले रेस होगी, रेस के बाद हाई जंप होगा और हाई जंप के बाद लॉन्ग जंप होगा। और देखिए मेल कैंडिडेट के लिए 1500 मीटर की रेस होगी जिसकी टाइमिंग रहने वाली है छः मिनट तीस सेकंड। इसके अलावा फीमेल कैंडिडेट के लिए 800 मीटर की रेस कंडक्ट करवाई जाएगी जिसकी टाइमिंग रहने वाली है चार मिनट पंद्रह सेकंड। हाई जंप की बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए हाई जंप रहने वाला है एक पॉइंट दो पाँच मीटर का और फीमेल कैंडिडेट के लिए हाई जंप रहने वाला है एक मीटर का। और देखिए चार मीटर का लॉन्ग जंप रहने वाला है मेल कैंडिडेट के लिए और तीन मीटर का लॉन्ग जंप रहने वाला है फीमेल कैंडिडेट के लिए। और देखिए अब जितने भी कैंडिडेट फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में पास होंगे उन सभी का रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। और देखिए रिटन एग्जाम अस्सी मार्क्स का होगा। और देखिए इसमें रिटन एग्जाम में क्या सिलेबस रहने वाला है, इसके लिए आप 2019 में हुए कांस्टेबल की एग्जाम में जो क्वेश्चन पेपर आया था उसको चेक कर सकते हो। और देखिए वो क्वेश्चन पेपर इस चैनल पर भी अपलोड किया गया है, आप चेक कर सकते हो। रिटन एग्जाम में जितने भी कैंडिडेट अपीयर होंगे उन सभी की मेरिट तैयार की जाएगी और मेरिट में जितने भी कैंडिडेट आएंगे उन सभी का पर्सनैलिटी टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। और देखिए पर्सनैलिटी टेस्ट रहने वाला है पंद्रह मार्क्स का। इसके अलावा देखिए पंद्रह मार्क्स का पर्सनैलिटी टेस्ट, अस्सी मार्क्स का रिटन एग्जाम और पाँच मार्क्स आपको आपकी हाइट के बेसिस पर दिए जाएंगे। देखिए यदि आपकी हाइट फाइव फीट सेवन इंच से कम है तो आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा। और यदि आपकी हाइट फाइव फीट सेवन इंच से अधिक और फाइव फीट एट इंच से कम है तो आपको एक मार्क्स दिया जाएगा। यदि आपकी हाइट फाइव फीट एट इंच से अधिक और फाइव फीट नाइन इंच से कम है तो आपको दो मार्क्स दिए जाएंगे। यदि आपकी हाइट फाइव फीट नाइन इंच से अधिक और फाइव फीट टेन इंच से कम है तो आपको तीन मार्क्स दिए जाएंगे। इसके अलावा देखिए, यदि आपकी हाइट फाइव फीट टेन इंच से अधिक और फाइव फीट इलेवन इंच से कम है तो आपको चार मार्क्स दिए जाएंगे। यदि आपकी हाइट फाइव फीट इलेवन इंच या फिर इससे अधिक है तो आपको पाँच मार्क्स दिए जाएंगे। देखिए, यदि पूरी जानकारी हिमाचल प्रदेश कांस्टेबल भर्ती 2020 के बारे में, और देखिए यदि आप पहली बार इस भर्ती में इस बार अपीयर होने वाले हो तो आपको इस वीडियो से आइडिया लग गया होगा कि आपकी सिलेक्शन किस प्रकार से पुलिस विभाग की द्वारा की जाएगी। तो देखिए, आप अभी से अपनी प्रिपरेशन करना शुरू कर सकते हो इस एग्ज़ाम के लिए और ये वैकेंसीज आपको जल्द ही देखने को मिल जाएगी और जल्द ही पुलिस विभाग की ओर से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। देखिए, जिस दौरान भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा उस दौरान भी मैं आपको नोटिफाई करूंगा। और देखिए, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for.